सीताराम, नमः शिवाय, हरे कृष्णा। हमारे साथ आप जिन्हें देख रहे हैं उनका नाम है पल्ल्वी राय। एक बहुत शानदार चैनल आप रन करती हैं जिसका नाम है
भारत एक नई सोच।
बहुत सारे वीडियो हमने देखे थे। मेरे मन में था कि कभी ऐसा अवसर मिले जब खूब खूब तसल्ली से बातें हों।
मतलब बच्चा तो ये जानता ही है ना कि उसको क्या करना है।
हाँ।
जैसे मैं जब यूट्यूब का मतलब हमने जब सोचा कि हम यूट्यूब पर काम करेंगे तो <laughs> आप हंसिए नहीं, इसका भी लोग गलत मतलब निकाल लें।
जी। <laughs>
तो मतलब मतलब मेरे कहने का सेंस ये है कि मुझे तो पता था कि मैं क्या करना चाह रही हूँ, लेकिन क्योंकि हमारे समाज में सोशल मीडिया और यूट्यूब का सेंस रील और वल्गर वीडियो से ही लिया जाता है, तो इसलिए बड़ा विरोध हुआ।
जी। एक हाँ, राइट।
कोई पूछा थोड़ी मेरे से कि तुम करना क्या चाहती हो यूट्यूब पे। सबको लगा अच्छा यूट्यूब पे तो मतलब गाने पे डांस, मतलब मैं उसको भी मेरे मेरे सेंस में वो भी गलत नहीं है अगर आप आ, आपका
हाँ। अपनी क्रिएटिविटी को दिखा रहे हैं तो गलत नहीं है।
दिखा रहे हैं, अगर अगर आप कुछ बेहतर देना चाह रहे हैं उससे समाज में, या आपकी वो हॉबी है, आप आपके दिमाग में गंदगी नहीं है, लोगों को दिख रही है, तो फिर मैं आपके सपोर्ट में हूँ।
हाँ। जी।
लेकिन अगर आप जानबूझकर व्यूज़ के चक्कर में गंदगी फैला रहे हैं तो भैया तो विरोध होगा। इसलिए विरोध करना चाहती हूँ क्योंकि अगर और कोई पल्लवी यूट्यूब पर काम करने या सोशल मीडिया पर काम करने के लिए बोले तो उनके माता पिता को यूट्यूब मतलब वो गंदगी ना नज़र आए, उनको ये नज़र आए कि यूट्यूब में बहुत अच्छी चीज़ें भी हैं, यूट्यूब पर बहुत तमाम लोग, आप खुद भी हैं यूट्यूब पर, यूट्यूब पर बहुत सारी चीज़ें हैं।
राइट। बिल्कुल।
आपका टेस्ट कैसा है ये डिपेंड करता है, आप क्या देख।
इतना ही नहीं आ, इतना ही नहीं, आपको सच बताएं, लोगों को लगता है कि सोशल मीडिया का उपयोग करने वाला आदमी बहुत ही निहायत निकम्मा बेकार है।
हम्म।
कई लोग कहते हैं आप तो सोशल मीडिया में हमेशा ऑनलाइन रहते हैं।
हम्म।
अरे भैया, ऑनलाइन कोई हमेशा नहीं रह सकता। हर व्यक्ति ऑनलाइन अपने उद्देश्य को लेकर के होता है।
हम्म।
कोई व्यक्ति किसी से चैट करने के लिए होता है, कोई व्यक्ति कंटेंट को एक्सप्लोर करने के लिए होता है।
बिल्कुल।
ठीक है, तो अगली बार जब आ, कभी आपके घर में से कोई बच्चा कहे या आपकी घरवाली कहें कि हमको अपना यूट्यूब चैनल बनाना है, तो आप उनका सहयोग करिए।
पहले पूछ तो लीजिए, नहीं पहले एक बार पूछ लीजिए कि आप यूट्यूब पर करना क्या चाहती हैं।
हाँ, सहयोग करिए। हाँ, करना क्या चाहते हैं
आपकी सोच क्योंकि गंदी है और आप तो सामने वाला भी गंदा है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए।
जी।
मैं बस ये कहना चाहती हूँ। अगर मुझे लगता है मेरे मेरे परिवार वालों ने एक बार ठहर कर मुझसे बात की होती तो शायद इतनी इतना बवाल तो नहीं होता।
तो आप तो आप तो कोई दिक्कत नहीं होगा।
अब कोई दिक्कत नहीं है। अब
ऐसे एक बात हम और जानने को,
लक्ष्मी जी जब साथ होती हैं ना तो अच्छे अच्छे लोगों का दिमाग सही हो जाता है बस।
हाँ, अभी की बात मत करिएगा, जब आप चैनल स्टार्ट की थी उस समय से लेके वो कौन सा समय था किस समय तक ऐसा था जब कुछ नहीं कमा पाओ तुम?
हम्म। एक से डेढ़ साल।
डेढ़ साल तक कुछ कमाई नहीं होती। पहली बार कब आपके पास अर्न हुआ था पैसा?
पहली इनकम सोलह सौ रुपये की आई थी।
हाँ। लोगों
हमने पहली कमाई से अपनी मम्मी को फ़ोन गिफ्ट किया था, वो कीपैड वाला।
वाह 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 वाह।
ये प्रमोशन नहीं कर रही हूँ अपना, बता रही हूँ इसलिए क्यों, क्योंकि मुझे इसलिए नहीं क्योंकि मैं मम्मी से बहुत प्यार करती हूँ, वो मैं करती हूँ। मुझे फ़ोन इसलिए उनको गिफ्ट करना था कि देखिए, इसलिए फ़ोन मैंने गिफ्ट किया कि देखिए मेरी कमाई का है, मैं कमा रही हूँ, मैं कमा रही हूँ अब।
हाँ। कनेक्ट हमार कमाई है। <laughs>
क्योंकि मम्मी को ये लग रहा था कि मेरा काम बहुत गलत है और इससे कुछ होने जाने वाला नहीं है।
हाँ।
तो जब पहली कमाई मेरे को मिली तो सबसे पहले मम्मी को फ़ोन इसीलिए गिफ्ट किया गया था कि आप चुप हो जाइएगा, अब मैं काम करूँगी।
मैं मैं यहाँ पर सिर्फ मम्मी की तरफ से एक बात कहना चाह रहा हूँ कि मम्मी जिस दौर की है ना, उस दौर की उस दौर की मतलब माँ में एक एक बहुत बड़ा जिम्मेदारी बोध रहता है कि हमार बेटी कुछ भी करे, कहीं ऐसा न हो कि हम तो ओकर संगे बाटी, हम ओकर साथ हैं, लेकिन कहीं दूसर मनी कुछ कह रहा है, कुछ उसको नहीं समझ पा रहा है, कान में आके कुछ कहे, सुनने में थोड़ा अटपटा लगे, तो वो वो दौर के लोग बड़ी चिंतित हुआ करते थे।
हम्म। मम्मी की कोई गलती नहीं है। हम्म। देखिए मेरी नहीं, मेरी मम्मी मॉडर्न है इस सोच में।
हाँ।
मम्मी ने सपोर्ट किया है मुझे। मेरे पिताजी रहे नहीं बचपन से, तो एक लड़की को रोकने के लिए उनके पास सौ चीज़ थी कि अगर तुम कुछ भी गलत करोगी तो लोग कहेंगे बाप रहना नहीं तो लड़की मन बढ़ हो गई नहीं।
वो
तो लेकिन मम्मी ने रोका नहीं मुझे। मम्मी ने आ, मतलब मुझे याद एकदम अच्छे से कि मैं इंटर पास कर चुकी थी तब तक मुझे ये कह के कभी नहीं रोका गया कि तुम लड़की हो तो तुम ये नहीं कर सकती, ऐसा कभी रोका नहीं गया किसी भी चीज़ में।
हम्म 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 हम्म,
तो मम्मी ने मुझे ऐसे कहें कि सपोर्ट नहीं किया तो ये मैं कहूँगी थोड़ा गलत है। मम्मी सपोर्ट बहुत की, मतलब जब आ, उस समय में मैं मतलब लोअर टी शर्ट और यही सारी चीज़ें, क्योंकि एनसीसी था तो उसमें यही सारे कपड़ों को पहनना होता।
हाँ। हाँ। एनसीसी वाली लड़कियां तो आधा लड़का हो जाती हैं।
हाँ, तो वो लड़कों वाले ही कपड़े पहनने हैं, लोअर पहनना है, राइफल, ये सब सोच एकदम लड़कों जैसी।
हाँ। सी सर्टिफिकेट आप कंप्लीट कर लिए ना?
हाँ, अल्फा ग्रेड से वो भी।
वाह वाह वाह।
तो मम्मी ने बहुत सपोर्ट किया है, ऐसा ऐसा नहीं है कि मम्मी ने सपोर्ट नहीं किया। लेकिन जब मैंने ये स्टेप चुना था तो सबसे ज़्यादा विरोध जो था वो हमारे अपने शुभचिंतक लोगों से ही था, जिनको मेरी चिंता रही होगी, लेकिन उनको ये नहीं पता कि
हम्म हम्म। अच्छा, आपके फोन के कहला बहनी तनी है खबरिया कुछ कह दे तू।
कहते हैं लोग, बहुत कहते हैं, बहुत कहते हैं।
हाँ, कहते हैं लोग।
मन तो करता है कभी पलट कर बोल दूं कि जब मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत थी तब तो आपने मेरा सपोर्ट भी नहीं किया था और मेरा पैर भी खींचा था। लेकिन मैं सोचती हूँ कि अगर बोल दूंगी तो फिर उनके और मेरे में फ़र्क क्या रह जाएगा।
ठीक बात है।
मैं बोलती नहीं हूँ लेकिन उनका काम भी नहीं करती हूँ, ये भी एक सच्चाई है।
अच्छा, किस तरह की स्टोरीज को लेकर के आपका सबसे ज़्यादा अंदर से कनेक्शन बनता है कि अरे ये हाँ।
गांव की स्टोरीज़ में बहुत मज़ा आता है। कोनो चाची मिल जाए वो अपन समस्या बतावे लगे तो लगता है कि हाँ।
हाँ।
और जैसे ना ये सिर्फ मेरे साथ नहीं होता है। अगर मैं किसी भी गांव में चली जाऊं जिस जहां मैं कभी ना गई हूं, वहां अगर मैं किसी भी एक औरत से सिर्फ दस मिनट बात कर लूँ ना, वो अपने घर का जो भी होगा वो मुझे देने को तैयार हो जाती हैं। ऐसा बहनी चला तू हमरे घरे, हम हमारी बलौनी है तो खा के जाए पड़ी, एकदम ऐसा, मतलब ऐसा कुछ।
तो जब हम इनका यूट्यूब पर वीडियो देखे तो वही जो गांव का बोली भाषा मिठास है ना, पूरा लबालब इनके बोली में आपके अनुभव हुई।
हम्म। दादी लोग कहे नहीं कि बहनी लगबे नहीं करेला कि हाँ शहर से आई लो, हम हमके तो लगा था हमरे नतनी हो।
तू शहरी का पलल बढ़ल। कितना लड़की तो तुके सुन के इंस्पायर्ड होती है कि हम भोजपुरी और अपन लोकल गांव का ट्रेडिशनल।
लेकिन ये है, मैं, मैंने ये अनुभव किया है कि आज के पाँच साल पहले आ, आ, हमारे फील्ड में, पत्रकारिता फील्ड में कोई भोजपुरी नहीं बोलता था। भोजपुरी मतलब कि गंवारपना, ये माना जाता था।
हाँ। हाँ, ठीक बात।
हम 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 कलिष्ठ हिंदी बोलते थे, ऐसी हिंदी जो यूथ तो एकदम समझ ही नहीं पा रहा है।
हाँ।
मैं एक ऐसी लड़की थी कि मतलब मुझे ऐसा लगता है, हो सकता है और भी लोग रहे हों, सोशल मीडिया पर जब हमने भोजपुरी शुरू की तो अब मुझे लगता है कि बहुत सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं, बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर हैं, बहुत सारे ऐसे पत्रकार हैं जो जो अब इस चीज़ को स्पेस दे रहे हैं।
भोजपुरी को स्पेस दे रहे हैं।
उनको लगता है कि ये मज़ेदार हो सकता है या इसमें व्यूज़ मिल सकता है, जो भी लगता हो। लेकिन लोगों ने भोजपुरी को एक थोड़ा वैल्यू दिया है, मुझे लगता है। भोजपुरी मतलब सिर्फ अश्लील गाने नहीं, भोजपुरी मतलब एक मिठास है।
हाँ। अरे बहुत सुंदर भोजपुरी में गीत है, जैसे कलसवा पे दिया ना जरतू है, झलके परैया बीच धान हो, ओइसे शीतली रानी के मंगिया चमके, लीलरा झलके श्री राम के। और जब गांव में जाला बारात खाना वाना के समय, राम से लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न हो, ए जी चारों भैया आए ससुरारी करिए भोजनिया। फिर और तरह का भोजपुरी में बहुत बढ़िया बढ़िया पारंपरिक गीत है, चलनी के चालल दुल्हा सुप के फटकारल हो, निदिया के मातल दुल्हा अखिया ना खोले हो, निदिया के मातल दुल्हा। तो हमारे भोजपुरी बोली में ऐसी खूबसूरत पारंपरिक गीतें हैं, सो, सोहर हैं। राजा दशरथ घर चारी होरिलवा होरिलवाती सुंदर हो, ललना ठन मन कर ले गुजरिया किलकरिया अब ताले ले हो। अच्छा हाँ, कजरी के दौर चलता है, सावन का महीना बा, तो एक तो बहुत सुंदर छोटा सा कजरी सुनाते हैं। हो गोरी सावन में झुलवा झुलाई देब, नहीं हरे न जाए देब हो, न जाए देब हो, न जाए देब हो, हो गोरी बात मान झुमका, हो गोरी बात मान नथुनी गढ़ाई देब, नहीं हरे न जाए देव हो।
तो वो कहती हम जाए।
अगर महिलाएं मांग ले तो देखिए अभी अंकल हंस भी रहे, अगर महिलाएं मांग ले तो लोग कहेंगे, पहली फुर्सत से मायके निकल लो, कुछ नहीं दिलाएंगे। ये सच्चाई है, गाने में भले आप कुछ भी गा दें।
<laughs> तो मतलब भाव बड़े अच्छे हैं भोजपुरी के। दुर्भाग्य ये रहा कि पिछले कुछ दशक में भोजपुरी के भीतर ऐसे नौसिखुआ कलाकार आ गए जिन्होंने अपने स्वार्थ के लिए भोजपुरी को एकदम तहस नहस कर दिया।
बहुत गंदगी परोसी गई। हाँ, उन- उन्हीं से मुझे पूछना था एक बात कि मेरी भोजपुरी जो है वो मतलब वो प्यार सिखाती है, मतलब मम्मी को मम्मी मॉम से अच्छा माई कहने में मज़ा आता है, लेकिन वो माई पहले पहले गंवारपना था, अब वो माई हम बोल नहीं पा रहे हैं इस चक्कर में कि इन्होंने जिस तरीके से गंदगी परोसा, इनको कौन अधिकार दिया था कि ये हमारी भाषा के साथ खिलवाड़ करते, है ना।
माई कहला
लेकिन इन्होंने इनको कहीं से इनको लगा होगा कि ये Swami हैं और ये इसको बर्बाद कर सकते हैं।
इसमें जानती इसमें इसमें जानती हैं, इसमें एक बहुत बड़ा रोल होता है दर्शक का। ये सच्चाई है कि ऐसे जो गाने जिनकी हम आलोचना कर रहे हैं, कभी कोई घरों में सुनना नहीं चाहता है, लेकिन
नहीं, नहीं, कि कोई, मुझे नहीं लगता कि कोई लड़की सुनना चाहती होगी।
लड़की नहीं सुनना चाहती है, लेकिन एक तबका है।
अरे ये लोग शादी में बजा देते हैं, शर्म आती है अलग से, ये स्पीकर पे बजा के निकलते हैं एक बार।
हाँ, वो लौंडिया लंदन से आएंगे, रात भर डीजे बजाएंगे।
हाँ, आप भी सुनते हैं क्या ये सब?
का करिए अब, कहीं से गुजरत है अब आवत है तो कनवा में कतना ठेकी बंद कैले के बादो वजी आता है।
<laughs> आता है बिल्कुल, बहुत
अब बताओ वही बाप है, माई है, बहन है, बेटी है, सब लौंडिया लंदन से लाएगा। मतलब स्त्री का यही वैल्यू है, स्त्री का यही वैल्यू है।
वही बात है।
जिस समाज में स्त्री की यही इमेज बनाएंगे आप, उसकी यही कदर करेंगे।
और सबसे ज्यादा आश्चर्य तब लगता है इस गाने पे लड़कियां नाच रही होती हैं।
हाँ, वो पगलेट है लोग, उनके मालूम ही नहीं बा केकरे बारे में बात होता है।
साथ मतलब वो जो जो आर्केस्ट्रा वाली उनकी बात ही नहीं कर रही हूँ, शादी ब्याह में अपने अपने जो मतलब एक कहे सभ्य लोग हैं वो लोग भी इसको खूब प्रमोट कर रहे हैं।
हाँ हाँ,
मतलब शादी ब्याह होगा तो गाना ऐसा बजेगा और घर की महिलाएं माता बहनें इस पे डांस करती हैं और खूब आनंदित होती हैं।
हम तो ये चाहते हैं कि काश वो दिन आता जब शादी विवाह होता पूरा वैदिक रीति रिवाज से और खूब बढ़िया भजन होता, सत्संग होता, हमको भी मौका मिलता। हाँ, बढ़िया आनंद भक्ति में वातावरण में जीवन का आरंभ होता।
<laughs> बिल्कुल। हम्म।
लेकिन न समय पर विवाह होता है, न समय पर सिंदूरदान होता है, न तो समय पर बाराती दरवाजे पहुंचते हैं कन्या के घर।
हम्म।
हाँ, सब
आप विवाह वगैरह कराते हैं क्या?
नहीं, विवाह तो नहीं कराते, लेकिन आपका जब होगा तो आपको एक अच्छा ब्राह्मण हम देंगे, बढ़िया पंडित, हाँ, अच्छे से शादी कराएंगे, बहुत बहुत बढ़िया से, हाँ, वैदिक रीति से खूब अच्छा विवाह संपन्न होगा।
नहीं। अच्छा। <laughs> हाँ।
बहुत अच्छा लगा पल्लवी, आप आई, हमें मिली और बात की और बहुत विस्तृत चर्चा हुई हमारी।
बहुत, लेकिन आपसे मिलने के बाद मुझे ऐसा लगा कि आ, आप की सोच बहुत आ, मतलब मैं अपनी अपनी बात कर रही हूँ कि हमारी या हम जैसे लोगों की सोच बहुत अ, सीमित है। हमने जब भी किसी बाबा के बारे में सोचा तो हमने यही सोचा कि या तो वो कोई शास्त्र पढ़ रहे होंगे या तो वो कुछ प्रवचन दे रहे होंगे, आप ज्ञान मांगिए या ना मांगिए वो आपको दे रहे होंगे, अ, मतलब ऐसा कुछ, मतलब एक, एक हैवी छवि जो, जो अपनी बात को सही, हाँ, जो अपनी बात को सही प्रूफ करने के लिए आपको दबा देना चाहते हो।
भारी भरकम। यस,
मतलब मैं, मैंने तो कई ऐसे लोगों को देखा है कि आप सवाल पूछना चाह रहे हो लेकिन क्योंकि वो ऐसे बैठे होते हैं कि मारे डर के आधा लोग पूछते नहीं हैं। जब हम आपसे मिले, आप एकदम यूथ वाली बात कर रहे हैं, आप एकदम महिलाओं को लेके भी आपने उस तरीके की बात को थोपा नहीं कि मतलब जो हमें बताया गया कि हम, हम सात जन्मों के लिए एकदम रजिस्टर्ड हैं, हम, हम कितना भी प्रताड़ित हो रहे हों, हम, हमें जला दिया जाए लेकिन हम इस स्टेप लेके बाहर नहीं निकल सकते। क्यों? तो आपने बताया नहीं महिलाएं भी मजबूत बनेंगी, वो भी लड़ेंगी। तो ये लगा रे बाप, ये आप कह रहे हैं, <laughs> तो ये सारी चीज़ें। तो मुझे ऐसा लगा कि आ, मुझे लगता है कि एक जो गैप बन रहा है ना, यूथ, यूथ अब अपने शास्त्रों को नहीं पढ़ना चाहता, अब, अब उसको भजन में मज़ा नहीं आता है, उसको हनी सिंह में ही मज़ा आ रहा है। कारण यही रहा है कि हमें ज़बरदस्ती
हम कनेक्ट नहीं कर पाए, हमारे फील्ड के लोगों ने जिस तरह से इंटरैक्ट किया, डराया है, मतलब एक ऐसा ऑर्नामेंटल अप्रोच बना के रखते हैं कि मतलब कथावाचक हो या कोई ज्ञानी है, कोई बाबा है, तो उससे मन की जस की तस बात नहीं कर सकते।
नहीं कर पा रहे हैं, डराया है हमें, हमें, हमें डरा दिया गया है, नहीं कर पाते हैं, वही वही।
मेरे साथ ये पॉसिबिलिटी रहती है कि जैसे भी आप बात कीजिएगा, हम पहले तो सुनते हैं और फिर दूसरी कि अपनी बात कोई थोपते नहीं है।
हम्म। अब मुझे लगता है ऐसे बाबाओं की ज़रूरत है अब यूथ को तो एकदम ही है कि जब आप अपने शास्त्रों को बोझ समझने लगें तब कोई तो आएगा ना हमें हमारी भाषा में बताने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हमें नहीं समझ में आ रहा है वो कलिष्ट वर्ड, तो कोई तो होगा जो प्यार से बताएगा, हमें सिखाएगा। तो मुझे लगता है कि ये थोड़ा ज़रूरी है अब यूथ के लिए कम से कम। और जब मैं आपसे बात कर रही थी तो आप जिस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल कर रहे थे, मैंने लगा हाँ अपने ही जैसे हैं, मतलब कोई ऐसा नहीं है कि कोई बहुत भारी है और उसको समझने में दिक्कत होगी।
<laughs> नहीं
तो आप लोग अगर आ, मतलब मेरे थ्रू इनको जान रहे हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि ये वीडियो सिर्फ आपके फॉलोअर तक ही पहुंचेगा, क्या पता हमारे सब्सक्राइबर्स तक भी पहुंच जाए।
जी जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल।
तो अगर आप तक पहुंच गया है और आप बाबा को नहीं जानते तो प्लीज़ सर्च कीजिए, इनकी बातों को सुनिए, आप खुद भी हैरान रह जाएंगे। मैं भी रह जाती हूँ कई बार जब ये खुद ही अपने हाथ से अपना गिम्बल उम्बल सेट करने लगते हैं तो लगता है अरे बाप रे ये क्या हो रहा है। हम लोग तो देखें कि कोई एकदम बैठा हुआ है एक मंच पे और अपनी बात को सही प्रूफ करने के लिए वैसा कुछ, और आप एकदम ही सॉफ्ट हैं, एकदम ही, तो पूरा पश्चिम वाला हो जाता है।
बहुत अच्छा लगा। हम सब अपने जीवन की यात्रा पर आगे बढ़ें और आप सब ऐसे हमारे साथ जुड़े रहें।
बहुत धन्यवाद।
सीताराम, नमः शिवाय, हरे कृष्णा।